हेलो एवरीवन, I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। सो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं हमारा जो metro station होते हैं। आप लोगों ने कहीं ना कहीं पे metro में ट्रैवल किया होगा और दोस्तों आप लोगों ने देखा होगा कि जब भी हम कोई underground metro में जाते हैं तो उसका जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर होता है वो मतलब किस तरीके से बनाया जाता है। तो आज की वीडियो में हम पूरा साइट से एक बार देखेंगे कि किस तरीके से हमारा metro station की एक्सकेवेशन होता है, उसमें टीवीएम इंस्टॉल किस तरीके से होती है, तो पूरा प्रोसेस आज जानेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। मैं राहुल कोहली आपका स्वागत करता हूँ REINFORCE की डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जब भी हम कोई Underground Metro Station की बात करते हैं तो दोस्तों Underground Metro Station बनाने के लिए हमें सबसे पहले वहां पर सर्वेइंग करनी होती है कि किस जगह से किस जगह पर हमारी टीवीएम इंस्टॉल होगी और कहां पर हमारा metro station बनने वाला है। और जो कि वो underground बनने वाला है तो उसमें कुछ ज़्यादा सावधानियां वहां पर बरतनी पड़ती है। तो दोस्तों इसका जो पहला स्टेप होता है वहां पर उसको डिफॉर्मेशन वॉल लगाने का होता है। डिफॉर्मेशन वॉल बोल लीजिए या फिर आप रिटेनिंग वॉल बोल लीजिए, क्योंकि हमें क्या करना होता है जब हमें कोई metro station बनाना होता है तो उसमें क्या है ना, हमें चारों तरफ से उसको वॉल से कवर करना होता है ताकि कोई भी अदर पार्टिकल साइड से वहां पर कोलैप्स ना हो। इस वजह से डिफॉर्मेशन वॉल वहां पर हमको Construc करनी पड़ती है, चाहे वो डिफॉर्मेशन वॉल हो या फिर कोई आपकी रिटेनिंग वॉल हो। तो वहां पर उस तरीके की हमें एक पिट तैयार करनी है जहां पर आपका metro station बनने वाला है। अब इसी चीज को दोस्तों हम साइट के थ्रू समझते हैं कि किस तरीके से हमारा सारा काम होता है। देखिए दोस्तों आप लोग सामने देख पा रहे होंगे ये एक Underground metro का काम चल रहा है। अब देखिए जब भी हमारा कोई Underground Metro Station बनता है ना तो वो तीन लेवल में बनाया जाता है। सबसे पहला लेवल आपका रोड लेवल होता है जहां से हम एंटर करते हैं। फिर उसके बाद कॉन्कोर्स लेवल होता है जहां पर हम चेकिंग करवाते हैं, जहां से टोकन खरीदते हैं, हमारा सिक्योरिटी चेक होता है, वो हमारा कॉन्कोर्स लेवल होता है। फिर उसके बाद जो हमारा लास्ट वाला लेवल होता है उसको हम प्लेटफॉर्म लेवल बोलते हैं। प्लेटफॉर्म लेवल पर हमें अपनी metro वहां पर मिल जाती है और आप साइट पर बहुत ही अच्छे से देख पा रहे होंगे ये रोड लेवल से थोड़ा सा नीचे हम यहाँ पर काम कर रहे हैं। और आप सामने देख भी पा रहे होंगे जो हमारा अभी कॉन्कोर्स लेवल का काम है वो अभी यहाँ पर चल रहा है। और आप सामने देख भी सकते हैं कि बहुत ही हैवी स्ट्रक्चर यहाँ पर बनाया जा रहा है। हैवी स्ट्रक्चर से समझ लीजिए कि आप लोगों को यहाँ पर एक Underground Metro Station की पूरी साइट यहाँ पर दिखाई जा रही है। और देखिए अब अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो ये आपका प्लेटफॉर्म लेवल की भी यहाँ पर एक्सकेवेशन की जा चुकी है। और दोस्तों ये जो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं यहाँ से हमारी टीबीएम बाहर आने वाली है, मतलब कि दूसरी जगह से टीबीएम हमारी इंस्टॉल हो चुकी है, तो यहाँ से हमारी टीबीएम यहाँ पर वापस आने वाली है। ठीक है, तो ये हमारा Underground metro की Construction साइट चल रही है। रोड लेवल यहाँ पर है, कॉन्कोर्स लेवल भी है और इसके नीचे हमारा प्लेटफॉर्म लेवल भी तैयार हो रहा है। तो तीन लेवल में हमारा Underground Metro Station यहाँ पर तैयार होता है। और आप लोग सामने देख भी सकते हैं सारे वर्कर्स यहाँ पर बहुत ही अच्छे से यहाँ पर काम कर रहे हैं और बड़ी-बड़ी मशीनों के थ्रू यहाँ पर पहले एक्सकेवेशन हो चुका है। देखिए दोस्तों अब अगर मैं यहाँ की बात करूँ तो ये आपकी रिटेनिंग वॉल का और डी वॉल का यहाँ पर आपका सरिया यहाँ पर आप लोगों को नजर आ रहा होगा। ये हमारा कॉन्कोर्स लेवल का यहाँ पर सारी कास्टिंग चल रही है, जिस जहाँ पर हमारी जितनी भी सिक्योरिटी चेक होता है, जितना भी हमारा metro की टोकन्स वगैरह टिकट्स वगैरह दी जाती है, उस लेवल पे हमारा अभी काम चल रहा है। और आप सामने देख सकते हैं सारी सेफ्टी को मद्देनजर रखते हुए सारा काम यहाँ पर किया जा रहा है। और आप सामने देख भी सकते हैं वो अदर साइड में हमारा एक्सकेवेशन चल रहा है।
अब चलते हैं दोस्तों दूसरी साइड पर। जैसे कि आप लोग सामने देख ही रहे हैं कि हम जो पहले वाले metro station पे गए थे वो metro station दूसरा था और ये वाला metro station दूसरा है। सो दोस्तों बहुत बार ऐसे क्वेश्चंस भी हमारे पास उठ के आते हैं, बहुत से स्टूडेंट हमसे पूछते हैं कि हमारा एक station से दूसरे station की दूरी कितनी होनी चाहिए। तो दोस्तों जो नॉर्मल दूरी होती है वो कम से कम ढाई किलोमीटर की होनी चाहिए और अगर metro station या फिर आपका क्राउड बहुत ज़्यादा है वहाँ पर तो आप इससे कम भी metro station की दूरी रख सकते हैं। मतलब आप मोटा मोटा हिसाब लगाएं तो हमारा कम से कम ढाई किलोमीटर से लेके 2.8 किलोमीटर तक हम यहाँ पर पूरी एक रेंज रख सकते हैं। मतलब कि एक metro station से दूसरी metro station की दूरी आपकी ढाई किलोमीटर से लेके 2.8 किलोमीटर तक वहाँ पर हो सकती है। और आप सामने यहाँ देख सकते हैं ये हम आ गए हैं अब दूसरी साइड पर। अब दोस्तों यहाँ पर जो काम चल रहा है, मैंने आपको पहले बताया था कि टीबीएम वहां से निकलने वाली है, मतलब कि यहाँ पर टीबीएम का काम अभी चल रहा है, मतलब कि यहाँ पर अभी एक्सकेवेशन हो रहा है टीबीएम का। अब दोस्तों अगर मैं बात करूं तो ये जितने भी आप यहाँ पर चीजें देख रहे हैं, ये जितनी भी मशीनरीज देख रहे हैं, ये सारे टीबीएम का ही पार्ट है। दोस्तों ये टीबीएम का पार्ट कैसे है, आप लोगों ने बहुत बार देखा होगा। टीबीएम मतलब तो टनल बोरिंग मशीन होती है, तो उसके पीछे ये इतने सारे आप इंस्ट्रूमेंट देख रहे हैं, तो ये किस काम में आते हैं। तो दोस्तों जब भी हम कोई टीबीएम इंस्टॉल करते हैं ना, तो टीबीएम का जो साइज होता है वो बहुत बड़ा होता है, क्योंकि उसमें क्या होता है, कन्वेयर बेल्ट भी होती है, उसमें जो भी एक्सकेवेशन का जितना भी मलबा बाहर निकल के आता है उसके लिए एक अलग से रेल्स भी लगाई जाती है। तो उनको दोस्तों मैनेज करने के लिए अभी जितनी भी सप्लाई दी जा रही है टीबीएम को, वो सारी अभी ऊपर से दी जा रही है। जैसे जैसे टीबीएम की लेंथ आगे बढ़ती जाएगी तो ये सारे जितने भी इंस्ट्रूमेंट है वो इसी के पीछे आगे तक इंस्टॉल होते जाएंगे। और ये जितनी भी मशीनरीज आप देख रहे हैं ये सारी टीबीएम को ही हैंडल करने के लिए यहाँ पर लगाई गई है। आप सामने देख सकते हैं बहुत ही हैवी मशीनरीज का यहाँ पर यूज किया गया है। दोस्तों टीबीएम मशीन की एक खास बात यह भी होती है कि जब भी हम टीबीएम मशीन से कोई एक्सकेवेशन करवाते हैं तो एक्सकेवेशन के दौरान जितना भी हमारा मलबा निकलता है तो वो साइड टू साइड पीछे उस मलबे को निकालता जाता है। मैं अभी आप लोगों को आगे इस चीज़ को दिखा भी दूंगा और आप यहाँ पर सामने देख भी सकते हैं ये पूरी पिट आपकी बनाई हुई है। जैसे ही ये सारा काम खत्म हो जाएगा तो इसको हम प्लेटफॉर्म में भी हम कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर तीन आपके चरणों में यहाँ पर एक्सकेवेशन हुआ था। सबसे पहला लेवल आपका रोड लेवल था, फिर आपका कॉन्कोर्स था, फिर आपका प्लेटफॉर्म है। और ये जो आप सुरंग टाइप देख रहे हैं ना, इसी में आपका टीबीएम का काम अभी यहाँ पर चल रहा है। देखिए अब मैं आपको लेकर चलता हूँ थोड़ा सा, जो हमारे टीबीएम में जितनी भी हमारी इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई होती है या फिर पावर सप्लाई होती है तो वो किसके थ्रू होती है आप सामने देख सकते हैं। ये सारा टीबीएम को ही सप्लाई दी जा रही है और जितनी भी अंदर मशीनरीज वहाँ पर यूज़ हो रही है, ये हैवी मशीनरीज यहाँ पर यूज़ हो रही है। और आप सामने देख भी सकते हैं कि कितना बड़ा यहाँ पर काम चल रहा है। तो इन्हीं को सप्लाई देने के लिए ये सारी मशीनरीज अभी ऊपर ही रखी गई है। जैसे जैसे आप टीबीएम की लेंथ को बढ़ाते जाएंगे ये सारी मशीनरीज टीबीएम के अंदर ही वहाँ पर फिट होती जाएगी। देखिए दोस्तों ये आपको सामने पैनल दिख रहे होंगे, जैसे कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको दिखाया था कि जो आपका टीबीएम बनती है, तो टीबीएम क्या है ना दोस्तों, ये जितने भी पैनल आप देख रहे हैं इन्हीं पैनल्स को फिक्स करती हुई जाती है, मतलब कि वो कटिंग भी करती जाएगी और इन पैनल्स के थ्रू उसको फिक्स भी करती जाएगी। उसको दिखाने के लिए मैं आप लोगों को एक बार एक एनिमेशन वाली वीडियो आपको दिखा देता हूँ कि किस तरीके से ये जो पैनल्स होते हैं वो फिक्स होते हैं।
देखिए दोस्तों, आप लोगों को इस वीडियो के थ्रू बहुत ही अच्छे से क्लियर समझ में आ जाएगा कि वो जो पैनल वहाँ पे लगे हुए थे वो किस तरीके से यहाँ पर इंस्टॉल होते हैं। देखिए इस तरीके से ये कटिंग होता है और सारा जितना भी आपका डस्ट मलबा वलबा होता है वो इस कन्वेयर के थ्रू ऊपर निकल जाता है। देखिए ये जो पैनल थे वो कुछ इस तरीके से सुरंग बनाते हुए चलते हैं और ये पैनल यहाँ पर आप लोगों को लगते हुए दिख जाएंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से पैनल यहाँ पर लगाए जाते हैं। दोस्तों बहुत बार बच्चों का ये भी कमेंट आता है कि जब हम टीबीएम को सीधा यहाँ पर एक्सकेवेट करवाते हैं तो जितने भी आप लोगों ने देखा होगा बहुत सारे ना कर्व होते हैं बीच में, तो उन कर्व को किस तरीके से दिया जाता है, क्योंकि टीबीएम क्या है एक सीधी सीधी जगह पर चलती जाती है, बट अगर उसको कर्व करना हो मतलब कि उसको घुमाना हो तो वो किस तरीके से घूमती है, तो आप इस एनिमेशन के थ्रू आप देख सकते हैं। आप लोगों को इस छोटे से एनिमेशन से बहुत ही अच्छे से यहाँ पर समझ में आ जाएगा। ये हाइड्रोलिक जैक के थ्रू क्या होता है ना, आगे का ब्लेड आगे शिफ्ट होता है, जिससे कि जो भी ब्लेड का मूवमेंट है, जैसे कि मान लीजिए आपको सीधा जाना है तो जितने भी हाइड्रोलिक जैक होते हैं तो वो उसको उतना ही प्रेशर देते हैं जहां पर उसको रोटेट होना होता है। मतलब कि अब मान लीजिए यहाँ पर 10 आपके हाइड्रोलिक जैक लगे हुए हैं, तो अगर आपको कर्व देना है तो 5 हाइड्रोलिक जैक वहां पर रुक जाएंगे और जो 5 हाइड्रोलिक जैक होंगे वो वहां पर आपका दबाव डालेंगे, जिससे कि वो थोड़ा सा कर्व हो जाए। तो इसी प्रोसेस से वो जो आपकी टीबीएम मशीन होती है वो थोड़ा सा कर्व ले लेती है। देखिए दोस्तों, इसकी ये मैं दूसरी साइड की आपको पिक दिखा रहा हूँ, ये आप सामने देख सकते हैं, ये टनल का यहाँ पर काम चल रहा है। तो एक चीज़ आप लोग यहाँ पर भी देख सकते हैं, ये जो आप येलो कलर का ये आप डक्ट देख रहे हैं ना, इसको बोला जाता है टनल वेंटिलेशन सिस्टम। देखिए ये यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, इसको टनल वेंटिलेशन सिस्टम बोला जाता है और ऊपर गेंट्री लगी हुई है। अब दोस्तों ये टनल वेंटिलेशन सिस्टम क्या काम करता है, जब भी कोई नीचे फ्रेश एयर पहुंचानी होती है, जैसे कि अंदर क्या है ना बहुत सारे मजदूर काम कर रहे होते हैं, तो क्या होता है कि फ्रेश एयर की वहां पर जरूरत पड़ती है, क्योंकि अंदर क्या है ना सुरंग में इतनी ज्यादा हवा फ्रेश एयर वहां पर नहीं पहुंचती है, तो ये क्या है फ्रेश एयर को वहां पर पहुंचाने का भी काम करती है। बट इसमें क्या है ना एक रिवर्सिबल फैन भी लगे होते हैं, मतलब कि पूरा जो हमारा टनल वेंटिलेशन सिस्टम है इसको कुछ इस तरीके से डिजाइन किया जाता है कि आपको अंदर फ्रेश एयर भी मिल जाए, और अगर मान लीजिए बाई चांस अगर टीबीएम में कोई भी खराबी आ जाती है, या फिर मान लीजिए कि वहाँ पर शॉर्ट सर्किट हो जाता है, या फिर ड्रिलिंग करते टाइम पर वहाँ पर बहुत ज़्यादा धुआं हो जाता है, छोटे-छोटे कंकड़ पत्थर आ जाते हैं, तो उसमें उससे क्या होता है ना, जो टनल में अंदर काम कर रहे होते हैं, एक तो वहाँ पर वैसे ही बहुत ज़्यादा अंधेरा होता है, वैसे लाइटिंग का पूरा वहाँ पर काम किया होता है, बट क्या है ना वहाँ पर कोई शॉर्ट सर्किट हुआ, ठीक है, और वहाँ पर बहुत ज़्यादा वहाँ पर धुआं हो गया, या फिर अब मान लीजिए कोई भी वहाँ पर ड्रिलिंग हो रही है तो उसके थ्रू जितना भी डस्ट उड़ के आ जाता है, तो उससे होता क्या है दोस्तों, वहाँ पर मजदूरों को ना बहुत ज़्यादा, जितने भी वहाँ पर वर्कर काम कर रहे होते हैं उनको बहुत ज़्यादा तकलीफ हो जाती है, बहुत दिक्कत हो जाती है काम करने में। तो ये टनल वेंटिलेशन सिस्टम क्या करता है ना, इसके जो फैन होते हैं वो रिवर्सिबल होते हैं, तो नीचे की जितनी भी हवा है वो भी ये क्या करते हैं ना ऊपर फेंक सकती है, और जो फ्रेश एयर जो ऊपर है उसको नीचे वहां पर प्रोवाइड कर सकती है। तो ये टनल वेंटिलेशन का एक बहुत ही अच्छा वहां पर एग्जांपल है जो आप सामने देख सकते हैं। ये जो आप येलो कलर के डक्ट देख रहे हैं ये सारा आपका टनल वेंटिलेशन सिस्टम में आता है।
सो दोस्तों, ये जो अभी साइट चल रही है अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, पूरी होने में अभी बहुत टाइम लगेगा। तो दोस्तों ये जितना भी मैंने आपको काम दिखाया, अभी आपको प्लेटफॉर्म का भी काम दिखा दिया और टनल का भी काम दिखा दिया कि प्लेटफॉर्म के अंदर जो हमारी टीबीएम बिछाई जाती है तो उसको किस तरीके से काम में लिया जाता है। सो दोस्तों जैसे जैसे ये काम आगे बढ़ता जाएगा मैं आप लोगों को और अच्छी अच्छी वीडियो यहाँ पर आपको प्रोवाइड करता जाऊंगा। अभी के लिए दोस्तों इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे REINFORCE के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.